डलियंस अच्छा होना चीए टेखनीक पर काम करना ऑप लोगों को वो चीज़े दिखाना जो मैं कर रहा हूं आप लोगों को वो कनेक्ट करना मेरे यहाँ पर मैंने जो अपना अपनी कलाई हैं किस तरीके से बना सकते हैं घड़के अंदर वो चीजे में आप लोगों के साथ शेर करूंगा बने रहे हैं मेरे व्लोग पे चैनल पे नए हैं तो प्लीज डू सब्सक्राइब और शेर जरूर करें ताकि आप लोगों को अच्छे से पता लगे और मैं ऐसे से शेशन लेक कराता रहता है तो फिटनस से रिलेटेड आप लोगों के लिए अपनी जो फॉर्स एक्सेसाइज रहेगी हम उसको करेंगे फॉर्ष पर आपके पास मैट है तो मैट का यूज जरूर करें और एक सिर्फ डंबल की जरूरत चाहिए हमें रॉड है तो रॉड से भी परफॉर भी मैंने अपने वीडियो में यह शूट किया हुआ है अब चाहें पुरानी वीडियो से मेरे देख सकते हैं यह वाली एक्सेसाइजर बहुत सेंपल है रॉड एक्सेसाइजर और एक नमबर आएंगे इससे चलो पैरों से अपनी ग्रिपिंग बना लें दूसरा हाथ को यह यहां पर रखें इस तरीके से रखेंगे हाथों को इस तरीके से हाथ को बिल्कुल यहां पर रखें और बिल्कुल पीछे लेकर जाना है यहां पर टच करके और यहां पर स्क्वीज करना है चलो करके दिखाऊंगा 1,2,3,4 फुल-on stretch करना है यहां पर आके स्क्वीज करना ह 1, 2, 3, and 4, squeeze, 1, 2, 3, and 4, squeeze, यह गाइस बहुत दीरे-दीरे करना है, लोड लेके करना है, अपनी मुसल को पेन देके करना है, ताकि अच्छे से एफेक्ट्स है, 1, 2, 3, and 4, यह है, इस तरीगे से करना है, स्टेबल होके, आपने देखा होगा, इस पे के बॉली बिल्कुल भी रोल नहीं हो रही है, और जो भी एक्सेसाइज में परफॉर्म कर रहा हूँ, वो बहुत इजी ली कर पा रहा हूँ, क्यों, वेट मैंने हैवी नहीं लिया है, अगर आप हैवी वेट लोगे इस पे, तो आपको वो एफेक्स नहीं आएंगे, क्योंकि एक तो इस पे आपको रेंज ओफ मोशन थोड़ा सा कम मिलता है, यही एक्सेसाइज अगर आपके घर में आपके पास बैंच है, तो बैंच पे भी परफॉर्म कर सकते हैं, उसमें आपको रेंज ओफ मोशन ज्यादा मिलेगा, तो यह एड़ करना अपने ट्राइसेप वर्काउट में चलते हैं, अपनी दूसरी एक्सेसाइज पर जो करेंगे हम मशीन पर, यह गाई साब दूसरी जो हमारी एक्सेसाइज रहेगी, रोप पर करेंगे ट्राइसेज को ट्रेन करने के लिए थोड़ा सा हाड़ और पर 25 का लगाया है, ताकि अच्छे से आप लोगों को परफॉर्म करके दिखा पाऊं, और बॉड़ी बैलन्स अच्छे से रहे, हमेशा बोलता हूँ, बॉड़ी बैलन्स और एफेक्ट्स सेम होने चाहिए, ताकि आपको मजा आए बॉड़ी बनाने में, वर्काउट करने म तो बैलन्स अच्छा होना चाहिए, टेक्नीक पर काम करना है तो सोचना पड़ेगा, चलो इस तरीगे से करना है, हातों को थोड़ा सा इस तरीगे से लाए, यहाँ पर रखना है, चेस से थोड़ा सा आगे रखना है, ताकि हमें range of motion हमें ज़ादा मिले, अपने tricep को बनान के लिए चलो one two three ये इस तरीके से करना है धीरे धीरे लेकर जाना है ये one two three and four देखो counting हमेशा करनी है तभी आप लोगों को पता लगेगा कि आप कितना लोड ले पा सकते हो अपने वेट के साथ आपकी मसल पर चलो ये इस तरीके से करना है one two three and four इसमें एक variation जो ज्यादा मेरे को effective लगता है जो पहला वाला variation मैंने इसलिए बताया कि अगर आपको pain ज्यादा होगा तो आप वो simple variation भी नहीं कर पाऊगे simple वाला variation ये रहेगा मेरी तरफ से अब इस पर थोड़ा सा hard और hard करते हैं इसको एक point उपर तके volume बढ़ाते हैं इसका ये इस तरीके से हाथों को बिलकुल अपने chest के पास रखे और इस तरीके से ये जो होगा आपका client straight रहेंगी और धीरे धीरे ये इस तरीके से और यहाँ one two three and four squeeze breathe in breathe out stability पैरों से power generate आपकी flexibility range of motion सारी चीजें बहुत चीजें हैं ध्यान रखने के लिए इसी लिए मैं सारी चीजों को एक साथ आप लोगों के साथ बताता नहीं हूं जो जो चीजे main main points हैं आपकी stability हो गई आपकी जो range of motion रहेगी आपका set of set of mind कैसा रहना चाहिए वह चीजे आप initial stage पर हो तो वह चीजें आप डवलप करें पहले अपनी strength को डवलप करें अपना interest डवलप करें towards to अपने workout चलो यह हमारी दूसरी exercise थी अब हम इसी पर ही पुली push down करेंगे पर वो करेंगे दूसरे variation में किस एरी के से करेंगे वह जुरूर देखना most effective exercise और interesting exercise अपनी जो train कर रहे हो उसको उतना pain से पेल दो ताकि घर जाने के बाद आप कुछ भी खाओ शाला लगेगा जरूर आपको वह चीजें डवलप हो गया आपकी muscles उसी speed के साथ चलो इसके तीन सेट लेंगे पर सेट पे कम से कम 12 repetitions लेने कम से कम 12 repetitions लेने और अगर आपको major करना है heavy weight पर जाना है तो आप 15, 12, 10 heavy weight के साथ same weight पर कर रहे हो तो 15 repetitions या फिर 12 repetitions count करके रखना है count जरूर करना है मैं count इसलिए नहीं करता हूं आप लोगों के साथ बाते करता हूं आप लोगों को वो चीजे बताता हूं कि शायद ही कोई आप लोगों को इतनी detailing में बताता होगा तो याद रखना डीटेल देना जरूरी है एक्सराइज आप वैसे भी करते ही हो डीटेल देना जरूरी है ताकि आप डीटेल में यहां रखो और सोच करो फोकस के साथ करोगे ज्यादा मजाएगा चलो तो रिवर्स बैक करेंगे इस पर किस तरीके से पोजिशन रहेगी वैरियेशन रहेगा वह बताऊंगा पैरों की ग्रिपिंग यहां पर बना लें इस तरीके से पैरों की ग्रिपिंग बनेगी आपकी इस तरीके से ज्यादा वाइड नहीं रहेगा ज्यादा क्लोज नहीं रह होगा बट मेरे को यह डवलप करना यह इनर वाला बाद में करने के पहले यह करते हैं क्योंकि शॉर्ट और टी-शिर्ट में तो यह दिखते हैं चलो इस तरीके से वेट मैंने उतना ही लिया है जितना मैंने पहली वाली एक साथ रोप पे किया था क्योंकि आपको करना मिरे को कई हा यार आप लोग को क्या से आप लोगगों के लिए क्या को क्या देना चाहता हूं वह फील करो आप तो चलो फील करेंगे फील के साथ ऑन हर्याए सा हई हिपस भार निकालने अपने चैस्ट अप यहां पर लॉक कर लें अपने हाथों को और धीर धीर जाना धीर धीर पूरा इस तरीके से वन टू थ्री फोर वन टू थ्री एंड फोर अब एक चीज दिखाता हूंगा आपने शायद नूटिस तो कर रही होगा और जो कि करते हैं हमेशा वो और अच्छी चीज़े करना चाहिए जब मैं नीचे लेकर आ रहा हूं लोड लेते हुए आ रहा हूं तो यहां पर मैंने ज यहां पर हिट होता है वो चीज आपको भी करनी है चलो फिर से करके दिखाता हूं इस पर ध्यान देना नोटिस करना कॉंसेंट्रेट करना यहां पर चलो पोजिशन आपकी हिप्स बाहर लॉक कर लें अपने हातों को क्लोज कर लें चैस के और यहां पर वन टू टू ट्री करना है एक सेकंड के लिए 25 का वेट कम नहीं होता है मेरे लिए तो हैवी भी है वो थोड़ा लाइट भी ठीक है मतलब आप लोगों को बताना था इजीली हो गया आई होप कि आप लोगों को जो चीजे मैंने बताई है वो समझ में आई हो पॉइंट टू पॉइंट बारी क से बताता हूं ताकि आप लोग कहीं पर लैक ना करोगा गईज अपनी जो चौथी एक्सैphoria रहेगी बहुत ही सिंपल दिफ्रेंट exercise रहे इस लिए क्योंकि आप घर में कर सकते हो डंबल है डंबल के साथ करो bricks हैं, bricks के साथ करो effects आपको same आएंगे अगर आप मेरी बताई गई positions में करते हो workout, तो चलो कौन सी workout रहेगी, last हम करेंगे, इस पे बैठ के, इस पे बैठेंगे नहीं नीचे बैठ के करेंगे, पर variation अच्छा रहेगा, आप लोगों के लिए मैंने जो ले कर रहे हो, थोड़ा सा different है hard रहेगा, बट मज़ाएगा heavy weight पे करेंगे, 15 का weight है अब इस पे करने का एक फाइदा और बताऊंगा, मैं एक नहीं वैसे तो कई फाइदे हैं, पर आपको एक ही बता दूँ, वह बहुत है क्या होता है लोगों को समझने में नहीं आता है कुछ भाई जो different तरीके से सोचते हैं, उन लोगों को शायद हो सकता है, समझ में नहीं bench पे टेका लगाएंगे support लेंगे, ताकि आपके back पे pain ना आए, body इधर-उधर हिले ना, और आप stability के साथ perform कर पाएं ये वाली है, पर कापको effect आएगा tricep के, चलो 15 का weight लिया है, 3 set लेने at least 12 repetitions लेंड़ पर इस पे लेना heavy है, अगर आप 10 मार सकते हो तो साड़े बारा का लेना बारा का लेना, बट 10 मत मारना करें क्योंकि light weight मारोगे न, तो मज़ानी आएगा चलो, इस तरीगे से थोड़ ऐसा band कर ले, हाथों को बिल्कुल पीछे ले ये, 1, 2, 3, and 4 पूरा stretch करना है tricep को और ये, 1, 2, 3, and 4 1, 2, 3, and 4 ये, अब देखो मेरे को कितना अच्छा support मिला है पैर मेरे यहाँ पे fix है जमीन पर, फर्ष पर, पैर हिल नहीं रहे है दूसरा support मेरे को कहा से मिला bench का मिला, 1, and 2 2 supportive positions मेरे को मिल गई है तो इतने easy, और इतने strongly और positively, और confidently मैंने ये वाली exercise परफॉर्म करी है आप भी ये वाली करना ज़रूर और मुझे बताना गाए कि भाई कैसी exercise है क्योंकि यार, हो सकता है कि मैं आप लोगों को उस तरीके से, उस level पे या उस professional तरीके से ना बता पाता हूँ और कुछ लोगों को ऐसा लगता हो कि भाई बहुत अच्छा बताते हो क्योंकि यार, देखो, मेरे यहाँ पे और इस platform पे आने का सिर्फ एकी reason है जो मेरे छोटे बड़े भाई है जिनको पता नहीं लगता है या कुछ लोग बोलते हैं यार, हम coaching दे देंगे तुमें पैसा ले लेते हैं हफता दस दिन तुमें बताते हैं, शरीर तोड़ देते हैं फिर तुम दो महीने के लिए गायव हो जाते हैं क्यों? क्योंकि जो आपने सालों से कभी exercise करी नहीं है और आपको दस दिन में वो exercise करा देंगे तो आपका शरीर बुरी तरह तूट जाएगा और fever हो जाएगा और fever होने के बाद तो जो आप पहले से इतने RCO इतनी motivation लेकर exercise जानना स्टार्ट करा था और फिर coach ने तुमें पेल दिया इतने बुरी तरीके से तो उसके बाद तो तुम वैसे भी नहीं जा पाओगे क्योंकि मसल्स आपकी बिल्कुल रदी हो चुकी होगी टूट चुकी होगी आप लोगों को यह वाली जो वीडियो है यह वाला जो session है यह पसंद आए और आप add-on करें यह वाली exercises अपने routine में तिल देन अपना ख्याल रखें अपना family का ख्याल रखें मिलते हैं आप लोगों से कुछ नई exercises के साथ कुछ नई excitement के साथ next vlog में ख्याल रखें अपना, bye bye, take care